दोस्तों, अगर आप भी swayam NPTEL के क्वेश्चंस के आंसर्स google पे ढूंढ ढूंढ के थक गए हो और नहीं मिल रहा है कोई जवाब, तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी ट्रिक्स बताने वाला हूं जिससे जो है आपके सारे सवालों के जवाब इजीली मिल जाएंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक। मेरा नाम है अविराज और आप देख रहे हैं Content Hack. तो दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं Swayam.gov.in की वेबसाइट पे। तो यहाँ पे जो है मैं आपको सारी प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ, लेकिन इसके पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपके पास पीसी या फिर लैपटॉप अवेलेबल नहीं है तो आप ये सारी प्रोसीजर आपके फ़ोन में भी कर सकते हो। इसके लिए आपको आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद उसका जो वर्जन है वो डेस्कटॉप मोड पे सिलेक्ट कर देना है, जिससे क्या होगा कि मेरी स्क्रीन और आपकी स्क्रीन सेम टू सेम रहेगी। तो मैं जो स्टेप आपको यहाँ पे बताऊंगा वही सेम टू सेम स्टेप आप आपके फ़ोन में भी फॉलो कर सकते हो। तो चलिए, तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो है मैंने मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन कर लिया है। तो मैं अभी इस पर क्लिक कर लेता हूँ और चले जाता हूँ माय कोर्सेस में। तो जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो हम जो है हमने जितने भी कोर्स यहाँ पे सिलेक्ट किए थे उस सब में पहुँच जाते हो। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, मैंने दो कोर्स सिलेक्ट किए थे। तो मैं अभी यहाँ पे गो टू कोर्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करके बताता हूँ कि कैसे जो है हम इस सब्जेक्ट के आंसर्स इजीली ढूंढ सकते हो। इसके बाद हम यहाँ पे वीक वन को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमारे सामने इसके पांच LECTURES अवेलेबल है और साथ ही में एक क्वेश्चन पेपर भी अवेलेबल है। तो मैं अभी इस क्वेश्चन पेपर को ओपन करता हूँ कि कैसे जो है ये क्वेश्चन पेपर हमको दिखता है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी हार्ड क्वेश्चन हमको पूछे गए हैं और इस क्वेश्चन के आंसर्स हमको google पे भी नहीं मिलने वाले हैं। तो आपने जो है ये अपने फ़ोन या फिर लैपटॉप में ट्राई किया ही होगा इसके पहले। तो यहाँ पे जो है मैं आपको एक नई वे बताने वाला हूँ। तो अभी जो है आपको यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में LECTURES दिख रहे होंगे, तो आपको जो है यहाँ पे ये लेक्चर न्यू टैब में ओपन कर देना है। अभी जब ये लेक्चर ओपन होता है तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो है हमको प्ले का ऑप्शन आता है, तो इसको प्ले कर देना है। तो इसके बाद आपको जो है यहाँ पे यूट्यूब का लोगो दिख रहा होगा, हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जो है ये लेक्चर यूट्यूब में देखेगा। तो आपको जो है यहाँ पे इस लेक्चर को पॉज कर देना है। पॉज करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे थ्री डॉट्स देखने को मिलेंगे, आपको इस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे ओपन ट्रांसक्रिप्ट पे क्लिक कर देना है। जिससे क्या होगा कि इन सरों ने जितने भी वर्ड्स इनकी सारे LECTURES में बोले होंगे वो सारे LECTURES के वर्ड आपको यहाँ पे टाइम के साथ देखने को मिलेंगे। तो आपको जो है सिंपली इसके बाद कंट्रोल एफ टाइप करना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे सर्च पैनल ओपन हो जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पे वो वर्ड सर्च करना है। अगर आप जो है ये सारे प्रोसीजर आपके फ़ोन में फॉलो कर रहे हो तो आपको वहाँ पे फाइंड करके भी ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद अभी हम चलते हैं अपने लेक्चर में, मतलब सॉरी अपने क्वेश्चन में। तो यहाँ पे जो है ये क्वेश्चन हमको पूछा गया है। तो इसमें से जो है मैं आपको डिसीजन मेकिंग ये वर्ड सिलेक्ट करके बताता हूँ। तो यहाँ पे जो है ये वर्ड मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन सर ने ये जो वर्ड है ये सात बार बोला है इस वीडियो में। तो हमको जो है इस वर्ड से रिलेटेड यहाँ पे सारी जानकारी पढ़ लेनी है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस क्वेश्चन का आंसर मैनेजमेंट है, क्योंकि इस वर्ड से रिलेटेड ही ये पैराग्राफ था। तो यहाँ पे जो है हम क्वेश्चन पेपर में आते हैं और मैनेजमेंट सिलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप जो है आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो खत्म हो गई है, धन्यवाद।